देखिए बात होगी electric Field lines कि electric Field lines की दिशा क्या होती है, डायरेक्शन क्या होती है। तो ये ध्यान रखिए, प्लस से दूर और माइनस की ओर होती है, प्लस से दूर होती है और माइनस की ओर होती है। तो कभी कभी ये डायग्राम बनाने को दे देते हैं, चार्ज दे देंगे और आपसे कहेंगे इसकी electric Field lines बनाओ पहली बार। और कभी कभी ये electric Field lines दे देंगे और कहेंगे आप चार्ज बताओ इसमें कौन सा होगा। तो पहला मान लिया यहां पर पॉजिटिव चार्ज है मान लेते हैं, तो इसको कैसे दिखाएंगे आप? पॉजिटिव चार्ज से दूर की तरफ चारों तरफ दिखा दीजिए, कितनी दिखा दीजिए, जब तक बोर्ड एग्जाम तीन घंटा हो तब तक दिखा दीजिए। बना रहे डायग्राम। पापा ने कहा पेपर कैसा हो, बोले बहुत एक ही क्वेश्चन कर पाए, बोले क्यों, अरे उसमें इतनी electric Field lines थी, बना बना के हम एक करोड़ बना पाए करीब। तो ऐसा नहीं है, आप कम से कम आठ दस बना दीजिए। ये electric Field lines की डायरेक्शन बनाते रहिए, फटाफट रब करते रहिए, ये फॉर पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, ठीक है। अगर चार्ज निगेटिव है तो यही डायग्राम बना दीजिएगा, इसमें इलेक्ट्रिक लाइंस इन्वर्ट हो जाएंगी और उसी में कर देना तुम ये इन्वर्ट बना दीजिए, तो निगेटिव चार्ज के लिए हो गया
मैग्नेटिक फील्ड लाइन की बनाएंगे तब ये सर कहीं इंटरसेक्शन बनाएंगे।
है।
मतलब जो है मैग्नेटिक फील्ड लाइन में सर कहीं
जब मैग्नेटिक फील्ड होगा तब बताया जाएगा, अब एडवांस बताया बात करें, जब मैग्नेटिक फील्ड की बात होगी तब की हम बात करेंगे।
इंटरसेक्ट
ये इंटरसेक्ट नहीं करते, जहां भी इंटरसेक्ट करेंगे ना वहां पर उसकी टेंजेंट डायरेक्शन में दो दिशाएं उसकी हो जाएंगी, जबकि दो दिशाएं हो नहीं सकती, एक ही दिशा होगी, इसलिए ये ये लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रही है। क्योंकि हम प्रॉपर्टीज अभी नहीं पढ़ा रहे हैं, प्रॉपर्टीज आपको अपने आप पढ़नी है, तो उधर हवा बता देंगे क्या होती है, ठीक है। बना लिया। अब अगर मान लिया एक दोनों दो पॉजिटिव चार्ज नजदीक रखे, ये तो नेगेटिव चार्ज केवल है या पॉजिटिव चार्ज है। अगर एक पॉजिटिव चार्ज है और दूसरा थोड़ी दूर पॉजिटिव चार्ज है, मतलब उतनी दूर है कि एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करेंगे, ठीक है। तो यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड निकला और जैसे निकला सामने में सामने कौन है, पॉजिटिव, इधर से भी निकला, ये दोनों दोनों एक दूसरे को कैसा मुंह बनाएंगे, दोनों एक दूसरे से हैं, दोनों मुंह बनाएंगे तो दोनों क्या करेंगे, ये भाग जाएंगे दूर, अरे इंटरसेप्ट ना कराइए, ये दूर भागेंगे ऐसे ऐसे बनाइए, थोड़ा सा कर्व ज्यादा बनाओ, हमने वो जरा ज्यादा निकाल दिया ना, साथी मोड़ देते हैं, मैं निकलते ही मोड़ दो उनको, जैसे देखेंगे सामने चाचा आ रहे हैं तो चाचा से लड़ाई है, ये घूम गए, ठीक है।
रिपेल करेंगे।
अब थोड़ी दूर तक तो घुमा घुमा में चलेगी जब तक इफेक्ट है, और अदरवाइज इधर तो सीधे रहेंगे, क्यों, ये जब दोनों पॉजिटिव है बनाइए, एरो बाहर की तरफ बनेगा इसका, Both are positive, दोनों के केस में ये होगा, ठीक है। तो एन आपका ये क्या हो गया, न्यूट्रल पॉइंट हो गया। अगर यही निगेटिव दोनों चार्ज होते तब क्या होता, सेम डायग्राम बना देते और दोनों में डायरेक्शन अंदर की हो जाती। अब माने एक पॉजिटिव है और एक निगेटिव है तब क्या होगा, तो सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रिक लाइन जो है वो प्लस से निकलती है और माइनस में टर्मिनेट होती है, ये हम पढ़ते आए हैं, ठीक है। लेकिन हम याद ऐसे कराते नहीं है कि प्लस से निकलती है और माइनस में टर्मिनेट होती है। क्यों? क्योंकि हम इलेक्ट्रिक डाइपोल की बात करेंगे ना, तो वहां जब प्लस से निकलती है और माइनस की ओर आप ले जाओगे ना तो बड़ा कंफ्यूजन होगा। तो आप याद रखने के लिए क्या रखेंगे कि प्लस से बाहर माइनस की ओर, ये याद रखेंगे, ठीक है। अदरवाइज निकलेंगी प्लस से और माइनस में टर्मिनेट होंगी, मतलब प्लस से निकलने के बाद वो क्या ढूंढेंगी, माइनस कहाँ है, और माइनस कहाँ हो सकता है, इन्फिनिटी में, कहीं भी हो, कहीं तो होगा ही होगा माइनस, तो माइनस कहाँ होगा, इन्फिनिटी में।
माइनस
तो एक क्वेश्चन था इसमें, कैपेसिटर में आएगा वो, तो जब आएगा तो हम बात करेंगे। अब मान लें एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, तो प्लस से निकलेंगी और माइनस में टर्मिनेट हो जाएंगी, ये इस प्रकार से बनेगा। अब हर लाइन तो घुमा नहीं सकते इसमें, अब जितनी यहां से आपने निकाली है उतनी ही मानिए घूम के ऐसे आ रही, तो बनाइए ऐसे कि यही वाली लाइन घूम करके ऐसे आ रही है, ठीक है। तो ये बना दीजिए इसमें बाहर की तरफ और इसमें अंदर की तरफ बनाइए। Electric field due to charge distribution, charge distribution. पहले तो समझने की कोशिश करो लफड़ा क्या है, ये आगे यूज होता है इसलिए हम आगे पढ़ाते, लेकिन अभी कर दिया तो कोई बात नहीं। नंबर एक लिखिए line charge distribution. Number one linear charge distribution, linear charge distribution.
पहले समझने की कोशिश करिए कहीं क्या है। देखिए ध्यान से, एक तार है बहुत लंबा है और उसको आपने इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है, सॉरी चार्ज दिया है। चार्ज करेगा क्या? चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है। चार्ज बोले तो इलेक्ट्रॉन दिया है या इलेक्ट्रॉन लिया है, ठीक है, या तो पॉजिटिव चार्ज या तो नेगेटिव चार्ज है। अगर पॉजिटिव चार्ज करेंगे तो चार्ज कोशिश करेंगे कि समान दूरी पर आ जाए, ठीक है। हमने कहा ठीक, हमने आपके इस घर के सामने वायर है, हमने चार्ज दिया है, कितना दिया नापो, आप उठाए स्कूटर चल दिए गाड़ी, कहां तक जाओगे? जहां भी देखोगे वहां से दूसरा तार, अरे अरे इधर चला गया, नेपाल में घुस गया, अरे तो अमेरिका में घुस गया, तो क्या करोगे? यानी कि इसका चार्ज नाप सकते हैं क्या? अगर एक इनफाइनाइट लेंथ का वायर है इसको आपने चार्ज दिया है, मान लिया पॉजिटिव चार्ज दिया है आपने, तो पॉजिटिव चार्ज पूरे वायर में फैल गया ना, तो कैसे आप नापेंगे उसको? तो हम करेंगे क्या कि अपने घर के सामने एक छोटा सा वायर ले लें, ठीक है, उसकी लंबाई है एल, ठीक है, हम यूनिट लेंथ एक मीटर तार का चार्ज ये ले रहे हैं, क्या लेंगे? यूनिट लेंथ का, यानी हम लिखे लेंगे charge per unit length, charge per unit length, इसको कहेंगे linear charge density, linear charge density यानी चार्ज पर यूनिट लेंथ, और उसको रिप्रेजेंट करेंगे किससे? लैम्डा से, उसको लैम्डा से रिप्रेजेंट करेंगे लीनियर चार्ज डेंसिटी, ठीक है। अब आपने क्या किया, अब अब आप कहेंगे लेंथ तो मालूम नहीं थी, आप तो अभी बता रहे थे अमेरिका चला गया, नागालैंड चला गया, आपने अपने घर के सामने लिया दस मीटर तार और दस मीटर तार में चार्ज ले लिया, उसको पर यूनिट लेंथ निकाल लिया, ठीक है। इसके बाद आपने बहुत छोटा सा एक वायर लिया इसका, और इसकी लेंथ क्या ले लिया आपने, डी एल, मतलब इतना छोटा वायर लिया कि वो पॉइंट चार्ज था केवल, वो क्या था, लेकिन कुछ तो वैल्यू माननी पड़ेगी लेंथ की आपको। तो हम लिखेंगे चार्ज ऑन लेंथ डी एल, इसको क्या लिखेंगे, लैम्डा डी एल। भाई एक मीटर में लैम्डा तो डी एल मीटर में लैम्डा डी एल। इस चार्ज को हमने क्या मान लिया, डी क्यू, यानी अब यहां पर चार्ज कितना रखा हुआ है, डी क्यू। इससे आर डिस्टेंस पर हमने अपना टेस्ट चार्ज रख दिया, ठीक है। तो यानी ये वाला जो चार्ज है हमारे टेस्ट चार्ज पे एक फोर्स लगाएगा, तो फोर्स की वैल्यू क्या होगी, एफ is equal to, अच्छा वो भी स्मॉल फोर्स होगा डी एफ, स्मॉल फोर्सेज होगा वो, तो क्या होगा, one upon four pi epsilon naught d Q into Q naught upon R square. समझ में बात आ रही नहीं आ रही? क्योंकि मैथमेटिकल है लेकिन मैथमेटिक्स लगेगी नहीं आपको, मतलब फार्मूला कुछ निकल के नहीं आएगा, आप उससे कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन नहीं कर सकते, दोनों लिखने का तरीका उसका है। यानी कि one upon four pi epsilon naught lambda d L into Q naught upon R square, ये एक स्मॉल लेंथ के जो चार्ज था उसकी वजह से फोर्स निकाल लिया आपने। अब आप निकालना चाहते हैं force for the entire wire, जितना बड़ा वायर है बता दें कितना बड़ा वायर है, तो force on Q naught, force on Q naught due to entire wire, पूरे वायर की वजह से। तो आप जब टोटल फोर्स निकालोगे तो आप सिग्मा लगाते हो ना मैथमेटिक्स में, भाई आप क्या करोगे, छोटा सा ये वाला लेंथ लिया, इसका चार्ज लिया, यहां से डिस्टेंस मानी, फोर्स निकाल लिया, फिर ये वाला आपने चार्ज लिया, फिर डिस्टेंस निकाली, फिर फोर्स निकाल लिया, सभी फोर्स को उठा के आपने क्या किया, ऐड कर दिया। तो इसी सिग्मा को मैथमेटिक्स कहती है कि इसको इंटीग्रल लिखिए, ठीक है। अब इंटीग्रल यहां तीन प्रकार के होंगे। देखिए एक वायर है, एक वायर है इनफाइनाइट लेंथ का है, ठीक है, आपने इस, इसमें चार्ज निकालना है, तो आपने क्या किया, बहुत छोटी सी स्मॉल लेंथ का चार्ज निकाल लिया या स्मॉल लेंथ का फोर्स निकाल लिया। अब पूरी लेंथ में निकालना है तो इसको इंटीग्रल कर दो, यहां लिख दो एल, इसको कहते हैं लीनियर इंटीग्रेशन, क्या कहते हैं, या लाइन इंटीग्रेशन, क्या कहते हैं इसको, मतलब लाइन के अलांग आपने सिग्मा लगा दिया और डी एफ रख दो उठा कर। समझ आ रही बात? तो ये एल का कोई मतलब है नहीं यहाँ पर, इंटीग्रल नहीं से निकाल पाओगे, इंटीग्रल तभी निकालोगे जब फॉर्मूला आपको मालूम होगा, तो लिखने का तरीका उसका होगा। तो डी एफ की वैल्यू क्या है, one upon four pi epsilon naught lambda d L Q naught upon R square, ये फोर्स निकल आया। अब अगर हमको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो तो क्या करेंगे, क्यू not से इसको डिवाइड कर देंगे, इतना लिखिए जरा, तो निकालेंगे electric field due to this. Electric field का फॉर्मूला क्या होता है, E is equal to F upon Q naught, इसको क्यू not से डिवाइड कर दो, यहां से क्यू not गायब कर दो, तो क्या हो जाएगा, लाइन इंटीग्रल, इसको लाइन इंटीग्रल कहते हैं, रेखीय इंटीग्रल। वो इंग्लिश देखिए टर्मिनोलॉजी साइंस की इंग्लिश में ही चलेगी, ठीक है, जैसे integral d by d x वही करना पड़ेगा ना, one upon four pi epsilon naught lambda d L upon R square. अब चाहो तो देखो इंटीग्रल एक्चुअली तो डी एल का हो रहा है केवल, तो चाहो तो इसको इंटीग्रल के अंदर करके सबको बाहर कर लो, चाहे तो लिखा रहने दो।
बाहर
तो यहां पर lambda upon four pi epsilon naught integral, lambda D L तो अंदर ही रहेगा, डी एल भी अंदर रहेगा और आर स्क्वायर भी अंदर रहेगा, क्योंकि अलग अलग पॉइंट पे ये are very करेगा ना, इसलिए आर डिस्टर्ब, are को डिस्टर्ब नहीं कर सकते। अब अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना हो, इन वेक्टर फॉर्म, तो हम जानते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड are के अलोंग होता है, एक होता है इलेक्ट्रिक फील्ड are के अलोंग, इसलिए पॉजिटिव चार्ज लिया जाता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो आएगा lambda upon four pi epsilon naught, sorry close नहीं है क्या है इसमें आदत बड़ी क्लोज इंटीग्रल की ना, line integral D L upon R square into R cap. तो वेक्टर फॉर्म में इलेक्ट्रिक फील्ड आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका electric field due to charge distribution. जब चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, नोट करिए,
सर इसमें अपर लिमिट।
सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए अब मान लिया हमने बहुत बड़ा सा एक सरफेस लिया, अब उसको हम उटपटांग टाइप का ही बनाए, टाइप लिए इसका बनाए, हमने बहुत बड़ा टाइप का एक सरफेस लिया, अब अब इसमें इतने बड़ा बन सकता है, हमने इसको चार्ज दिया तो चार्ज पूरे सरफेस में फैल गया, पूरे एरिया में, जमीन दे दिया, पूरी जमीन फैल गया, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, तो आप यूनिट एरिया का चार्ज निकालेंगे, charge in unit area, charge on unit surface या यूनिट एरिया, मतलब एकांक क्षेत्रफल पे उसका आवेश निकालेंगे। हम भूल ही जाते तो हिंदी पढ़ते बैठे बीच बीच में <laughs> भूल जाते हैं, ठीक है। तो यूनिट एरिया के चार्ज को हम कहेंगे surface charge density, surface charge density, और इसको किस किससे इंडिकेट करेंगे, सिग्मा से, ठीक है। अब इसका हमने एक बहुत छोटा सा एक पार्ट लिया, हमने कहा इसकी एरिया कितनी है, डी एस। डी एस बोले तो वेरी स्मॉल एरिया, डी का मतलब बहुत स्मॉल होता है। तो charge on surface D S, charge on D S क्या निकलेगा, sigma into D S. Actually ये सिग्मा निकला कैसे, मान लीजिए ये मेज है, हमने इसको दिया चार्ज, चार्ज पूरी मेज पे फैल गया, मान लीजिए पचास कूलाम का दिया था, वो तो मालूम हो गया, नहीं मालूम, मान लेते हैं पचास कूलाम दिया और हम फैल गया, आपको नहीं बताया हमने पचास कूलाम दिया, हमको तो मालूम था। तो आप इसने इस मेज का एक जो जो भी चार्ज है पूरा उसको इस मेज के एरिया से डिवाइड कर दिया, तो आपको यूनिट एरिया का चार्ज मिल जाएगा। बोले मेज का एरिया तो मालूम ही नहीं हमको, चलिए हमने बहुत बड़ा चार्ज दिया, मेज वाला इतना आपने तोड़ लिया, इतना निकाल सकते हो चार्ज।
मेज भर का चार्ज तो निकाल सकते हो यार, ठीक है मेज का नहीं निकाल सकते हो, इसका चार्ज निकाल सकते हो।
हाँ।
आप यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हो ना, कि हमने जिस सरफेस को चार्ज दिया है चार्ज यूनिफॉर्मली एक तरीके से फैल गया हर दिशा में, तो आपने इतना एरिया उसका कट कट कर लिया, इसका चार्ज मालूम हो गया दो कूलम, और इसको इसकी एरिया से डिवाइड कर दिया दो कूलम को, तो यूनिट एरिया का चार्ज निकल आया, वही हमको चाहिए। तो चार्ज डी एस, ये इस चार्ज का नाम क्या लिया हमने, डी क्यू, यानी छोटे से एरिया में चार्ज कितना है, डी क्यू। ये चार्ज कैसे कंसिडर किया जाएगा, एक पॉइंट चार्ज है, ठीक है। अब इससे आर डिस्टेंस पर कहीं पर भी एक क्या रखा है, एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है, तो फोर्स कितना लगेगा, वो कन्वीनियंस के लिए हम प्लस लेते हैं, सब प्लस ले रहे हैं, ठीक है। तो force on test charge, test charge यानी कि परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल, placed at distance r, placed at distance r, तो डी एफ बराबर, अभी एरिया वेक्टर नहीं लगाएंगे, one upon four pi epsilon naught, Q one हो जाएगा डी क्यू, क्यू टू हो जाएगा Q naught upon R square. तो जब वैल्यू रखेंगे डी क्यू की, कितना आएगा डी क्यू value, sigma D S into Q naught upon R square. तो इस इसको रब कर रहे हैं, डायग्राम दिमाग में है ना, डायग्राम बना लीजिए। अब बात करेंगे force due to entire surface, force due to entire surface, F is equal to, इसको इंटीग्रल करेंगे, यहाँ एस लिख देंगे, ये कहलाएगा सरफेस इंटीग्रल। बड़े क्लास में डबल इंटीग्रल हो जाएगा, दो बार इंटीग्रल किया जाएगा, यहाँ सरफेस इंटीग्रल तो आएगा डी एफ, तो आएगा surface integral one upon four pi epsilon naught sigma D S Q naught upon R square. जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे ड्यू टू होल सरफेस, तो आएगा आपका एफ अपान क्यू not होता है ना, सो क्यू not से डिवाइड कर दो, क्या आएगा surface integral one upon four pi epsilon naught sigma D S upon R square. तो अगर वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो आएगा surface integral one upon four pi epsilon naught sigma D S upon R square into R cap. समझ में एक बार नहीं आई।
अब वॉल्यूम वाला अपने आप करिएगा, ठीक है। वॉल्यूम वाले में क्या करेंगे, हम बता बता नहीं रहे उसको, वैसे हवा हम बता रहा हूँ, हवा बता दूँ। उसमें क्या करेंगे, एक पूरा एक सॉलिड होगा, उसको आप चार्ज देंगे पूरा सॉलिड को, और और इसके टोटल वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे, तो उसको कहेंगे वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, आवेश का आयतन घनत्व, उसको रो से लिखेंगे, ठीक है। फिर छोटा सा वॉल्यूम यहां लेंगे, इसका हो जाएगा रो डीवी, इसको डीक्यू मान लेंगे, इसको डीक्यू मान लेंगे। फिर यहां पर एक चार्ज रखेंगे क्यू not are distance पर, उससे वैल्यू निकाल लेंगे, निकल आएगी ना एफ निकाल के, पर डी क्यू क्या लिखेंगे, रो डीवी, तो रो के टर्म में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे हम इलेक्ट्रिक डायपोल, मतलब दो चार्जेस रखे जाएंगे, उनके बीच क्या क्या एक्शंस होंगे, क्या क्या होंगे। Okay, thank you.